कि यह जो का इस टॉप मार्केट नियूस वाद करने वाले हैं महिंद्रान महिंद्रा नियुक्त के बारे में बात करने वाले हैं तो देखेगा मैं आपको बतारू इसके जो रिजर्ट्स हैं वो completely एक flat तरीपी के रिजर्ट्स हैं बहुत जार अच्छे नहीं है बहुत बुरे भी नहीं है लेकिन अगर आप देखेंगे इसकी performance की बात करें कि stock ने कैसा perform गया जब इसके नतीज़े आए तो देखेगा इसमे लेना तो देखेगे finance कहीना कहीं से उठाएंगे और तभी लेते हैं तो देखेगे वोसी की वज़ा से क्योंकि retail finance भीकुल मौजूद नहीं है market में इस वक्त क्योंकि उसकी वज़ा आप लोगों को पता ही है market में कहीना कही liquidity बहुत कम है और उसी की वज़ा से इनके जो December quarter के result रहे वो खराब रहे है बात करें government का perspective कैसा है तो बहुत ही अच्छा है government कुली तरीके से agriculture और आपका रूलर डेवलप्मेंट जो कि एक काफी अच्छा signal है इस company के लिए और सारे auto जितना भी auto sector हमारा है तो चलिए आए देखते हैं किस तरीके के नतीजे इसके रहे तो देखिएगा इसकी जो net sales की बारे में बात करूं quarter on quarter five अगर हम इसको compare कर लें तो देखिएगा देखिए दिसमबर 2018 की बात करें तो देखिए तो ज्यादा sales नहीं बढ़ी है यानि कि बस अलगी सी बढ़ी है तो percentage बात कर लें तो 0.63% के लिए बढ़ी है वहीं देखिए operating profit की बात करते हैं जो कि accept करता है इनकी other income को जिसमें other income बिल्टू जुड़ी भी नहीं है जो कि इनकी operating इनके business से जो पैसा आया उसके बात करते हैं जो कि आपको 1570 करोड के लगबग दिखाई देगा 1570 करोड के लगबग दिखाई पड़ेगा वहीं बात करते हैं पिछले quarter की स्तंबर की तो देखे 1604 के लगबग आपको दिखाई पड़ेगा तो यह कितना change हुआ माइनस 5.47% के लगबग तो आप देख सकते हैं एक ग्रावट है एक नेगेटिव शिपनेचर अब दिखाई पड़ा वहीं बात करते हैं इक्सेप्शनल आइटम के बारे में तो इनकी अधर इंकम होती है या अधर सोर्स होती जिसमें profit होता है या loss होता है तो देखे इस quarter म कि यह काम करते हैं उससे अलग को income और देखे जो percentage wise बात कर लें quarter में quarter में quarter में जो देखेगा आपको 1076 के लगबग पिछले अगर आप देखें quarter में तो सितंबर 2018 में आपको दिखाई देखाई देगा देखें 1649 तो आप खुद देख सकते हैं किस तरीकी की ग्रावट हमें दिखाई पड़ी एक और माइनस चीज हमें दिखाई पड़ी यहां पर तो देखेगा आप देख सकते हैं जो कि change के बारे में बात करें परसेंटेज बास तो माइनस 34.72 के लगबग आपको दिखाई पड़ेगा तो यह operating profit margins के बाद में बात कर लेते हैं तो तो देखेगा year on year basis पर हम आजाते हैं तो देखेगा December 2018 को हम compare करेंगे December 2017 से तो देखेगा आपकी sales जो दिखाई पड़ेगी आपको तो देखेगे इस quarter में बहुत देखें 13,000 के लगबग है वहीं देखेगा यहां पर आपको दिखाई पड़ेगी 11,500 के लगबग तो आप खुद देख सकते हैं कि अगर year on year देखें तो देखें आपको एक बड़ोतरी होती भी दिखाई पड़ेगी वहीं बात करें operating profit की तो देखेगा operating profit आपको दिखाई पड़ेगा तकरीबन तकरीबन 1500 के लगबग और देखें यहां पर बात करेंगे तो देखें थोड़ा सा हम जादा है 1517 और देखें यहां पर है 1493 तो आप देख सकते हैं बस थोड़ा सा हम उससे जादा है तो देखें वहीं हम बात करते हैं exceptional item की तो देखें उस quarter में year on year basis पर भी अगर आप देखेंगे तो 385 करोड के लगब आपको दिखाई पड़ेगा वहीं देखें इस वाले में तो हमारा year on year basis पर नुक्सान हुआ है तो देखें आप देखते हैं आगे चलिएगा net profit की बात करते हैं तो देखें आप देखेंगा यहां पर 1215 के लगबग आपको दिखाई पड़ेगा वहीं देखें यहां पर आपको 1076 के लगबग दिखाई है यहां पर तो देखें वह जो है वह भी देखें घटे हैं आपके year on year basis पर 12.90 के लगबग था आप देखें 11.61 के परसेंट आपको दिखाई पड़ेगा तो देखें मैकसिमूल चीज़े मैंसे नेगेटिव भी दिखाई पड़ी है और जो पॉजिटिव भी है वह बहुत थोड़ी सी है कुछ खास इनकी सेंथ बड़ी नहीं है इतनी जादा और देखेंगा nine का operating profit भी कुछ जादा बड़ा है तो एक तरीके के आप कह सकते हैं mediocre किसम के या flat किसम के आपको देखने के लिए देंगे नतीजे तो चलिए आईए आगे बात करते हैं देख लेते किस त अब देखेंगा पहले सितंबर में 21.52 आप देखेंगे 21.48 परसंट है वही ऐसा फारी की बात कर लें तो देखेंगा इन्होंने भी घटाई है तक्रीबन एक परसंट के लगबग इन्होंने घटाई है जो की आप है थर्टीटीटू.98 परसंट पहले थी 33.96 परसंट तो द देखेंगा 10.27 परसंट के लगब बढ़ गई है पहले 9.94 परसंट ही वही इंश्रेंस कंप्रीज की बात कर लें इन्होंने भी बढ़ा ही है 0.29 परसंट के लबग बढ़ गई है जो की 11.29 परसंट है पहले थी 11 परसंट के लबग तो देखें नॉन इंस्टिटूशनल की बात कर लेते हैं तो देखें उन्होंने भी बढ़ा ली है रहा कि 0.57 परसंट कर ली है पहले 0.56 परसंट ही यानि कि 0.01 परसंट के लगब बढ़ा ही है तो देखेंगा वह है यह बहुत पॉजिटिफ चीज है देखेंगा उनका होना ही बताता है कि कंपनी किस किसम की है और किस तरीके के रिटन्स आपको भविश्य में मिल सकते हैं वही इनकी जो प्लेज रखी हुई होल्डिंग्स है उनके बार में बात कर लेते हैं प्लेज रखी है यानिकि गिर्वी रखी हुई है यह गिर्वी रखी हुई है यह कोई बड़ी बात नहीं है यह गिर्वी र यह वो मैं आपको बता दू तो 35 इसकी इंदर पैसा इंदस्ट कर रखा है मुचल फंड की इसमें जी हुई है इसकी परफॉरमेंस पर यह इतना डाउन है वहीं बात करते हैं वहीं बात करते हैं वहीं पर इसकी परफॉरमेंस कैसी है तो देखेगा वन मंद की तो देखेगा आपको वन मंथ पर देखने के लिए मिलेगा देखेए आपको वन मंथ पर बिलेगा 5.73% देखेगा यह है डाउन ठीक है यह 5.73% के लगबर डाउन है वन मन्त में यह तिल डेट की बाद कर लेते हैं देखेगा यह तिल डेट की बाद करते हैं तो देखे यह आपको को माइनस फिफ्टी तो 0.2% के लगब डाउन मिलेगा है कि इसमें आपको गिनावट मिलेगी माइनस में है वल्ली चलिए आगे चलते हैं वन एयर की बात कर लेते हैं देखेगा वन एयर में भी देखेगा यह दाउन है माइनस 9.39% के लगब देखेगा यह दान है इस के तीन साल में इसकी पर्फेमेंस कह가는 14.07 यह बड़ोतरी कहें तो आप देख सकतें drei साल में इसकी पर्फेमेंस 14 थी जो कि आप इसे आफसाइड दिखिया वही बात करते हैं देख़े में आप देखें 10 साल में जो इसके रिजर्ट्स है वो आप देख लीजिए 896.353% के लगवग देखेंगा यह अप है देख सकते हैं इतने इसने रिटरंस दिये हैं तो आप कुछ समझेए कितने बहत्रीन रिजर्ट्स दिये हैं इसने तो यह आप देख सकते हैं इसकी परफॉर करने के बारे में तो देखेंगा अधाय सी चीज़ें को तेजी ज़रूर मिलेगी यह तो काशी अच्छा स्टॉक है इसमें कोई बात नहीं है चलिए फिर इसी के साथ में वीडियो को आप शिम्लों आपनी अगली वीडियो में अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब लाइक कर लीजिए तो बेल आइकन को फ्रेज कर दीजा आपको अगली वीडियो में अच्छा लागा तो लाइक कर दिके और फ्रेंड्स से आधा में दूट में शेयर गरिए चलिए थैंक्यू